हैं BLR vs KOL, यानी कि बेंगलोर वर्सेज जो है कोलकाता नाइट राइडर। काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है। आईपीएल का जो है मैच नंबर 10 है। इस वीडियो में जो है आपको बीएलआर की प्लेइंग इलेवन के साथ साथ KOL की प्लेइंग इलेवन और यहाँ पे Head 2 Head के जो है आपको स्टेट्स बताएंगे। पिच की जो है आपको डीपली इन्फॉर्मेशन मिलेगी और इस वीडियो में जो है दो हज़ार रुपीज़ का जो है आपके लिए गिवे भी रहेगा। तो वीडियो को यार लास्ट तक देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये वीडियो काफ़ी डीपली इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं यहाँ पे आरसीबी वर्सेज जो है केकेआर, यानी कि यहाँ पे आरसीबी वर्सेज जो है KOL। ठीक है, मैच नंबर 10 है और ये मैच खेला जाएगा MA Chidambaram Stadium Chennai के ग्राउंड पे, जिसको जो है शॉर्ट फॉर्म में चेपक भी बोलते हैं। लेकिन कल यहाँ पर जो है कुछ अनएक्सपेक्टेड है। ठीक है, वो अनएक्सपेक्टेड क्या है भाई, यहाँ पर जो है अनएक्सपेक्टेड है Pitch Report. Pitch Report जो है वो काफ़ी अनएक्सपेक्टेड रहने वाली है, क्योंकि कल जो है ये दोपहर में मैच होगा और इस बात का आप जरूर से ध्यान दीजिएगा, दोपहर वाले मैच में जो है क्या पिच यूज की जाती है और जो है कौन सी पिच रहेगी, टॉस के बाद जो है आपको पता चलेगा या फिर टॉस के जो है थोड़ा देर पहले कहाँ आपको पता चलेगा पूरी पिच की इन्फॉर्मेशन। तो भाई टेलीग्राम के चैनल पे मैं पिच का इन्फॉर्मेशन जो है आपको प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ यहाँ पर मेरे हिसाब से तो देखो यार पिच जो है वो न्यूट्रल विकेट रहने वाली है, पेसर और स्पिनर दोनों को सपोर्ट करेगी और जो है एक अच्छा खासा जो है आपको एवरेज जो है बैटिंग यहाँ पे देखने को मिल सकता है। इस ग्राउंड पे अगर हम बात करें टोटल 59 मैचेस हुए हैं, जहां पे एवरेज स्कोर 153 का है, फर्स्ट इनिंग का स्कोर 148 का है, सेकंड इनिंग का स्कोर 149 का है। हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड पे जो है 246 का है जो कि सीएसके ने किया था, और लोवेस्ट इस ग्राउंड पे जो है फर्स्ट इनिंग का स्कोर जो है 17 रन रहा है जो कि आरसीबी ने किया था। अगर हम बात करें यहाँ पे टीम की विनिंग परसेंटेज की, तो बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम के जो है यहाँ पे हाई चांसेस रहेंगे कि विन करे, और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम के जो है यहाँ पे चांसेस रहेंगे कि 45% जो है कि वो विन करे। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ टाई जो है 1% सिर्फ चांस बनता है कि मैच टाई हो। लास्ट के चार अगर मैच आप देखोगे जो कि कंप्लीट मैचेस हुए हैं इस ग्राउंड पे, उसमें जो है टोटल 57 विकेट्स गिरे हैं, जिसमें पेसर्स ने जो है चौंतीस विकेट लिए हैं जबकि स्पिनर ने जो है तेईस विकेट लिए हैं। अगर हम बात करें लास्ट सीजन जो है Chennai में जो मैचेस हुए थे उसका यहाँ पर जो है स्कोर कार्ड वगैरह मैंने लिखा हुआ है, सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अगर हम देखें यहाँ पे इस सीजन में जो है जो चार मैचेस हुए हैं वो भी लिखा हुआ है। 2021, 14 अप्रैल 2021 को जो मैच हुआ था सनराइजर हैदराबाद और आरसीबी के बीच में हुआ था, जो कि आरसीबी ने ये मैच विन कर लिया था। 13 अप्रैल को हुआ था केकेआर और एमआई का, जो कि एमआई ने विन कर लिया था, और ये दोनों मैच जो है फर्स्ट इनिंग वालों ने विन किया था। इस मैच में अगर आप देखोगे पेसर को 10 विकेट मिले थे, पेसर को 9 विकेट मिले थे, स्पिनर को 8 विकेट, स्पिनर को जो है 6 विकेट। उससे पहले जो मैच हुआ था 11 अप्रैल को, जिसमें केकेआर और एसआरएच जो है खेली थी, केकेआर ने वो मैच जो है 10 रन से विन किया था। यानी कि जो तीन मैच हुए उसमें जो है यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया। पेसर्स को जो है इसमें चार विकेट मिले और स्पिनर को जो है सात विकेट मिले थे। उसके पहले अगर हम देखें यहाँ पे जो लास्ट मैच हुआ था जो कि 9 अप्रैल को खेला गया था, आईपीएल का फर्स्ट Match आरसीबी और मुंबई के बीच में, तो इसमें जो है आरसीबी ने चेस करते हुए विन किया। 11 विकेट जो है पेसर को मिले और दो विकेट जो है स्पिनर को मिले थे, यानी कि डेफिनेटली पेसर्स को जो है थोड़ा सा ज़्यादा विकेट यहाँ पे मिलता है। आप इस चीज़ का जो है जरूर से ध्यान रखिएगा। वीडियो अगर आपको मजेदार लगे, अच्छी लगे भाई, तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना है और चैनल पर नए आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे फैक्ट्स और स्टेट्स जो है सिर्फ आपको Royal Indian चैनल पर मिलते हैं। टोटल अगर Head 2 Head की रिकॉर्ड की बात करें, टोटल जो है 27 मैचेस हुए हैं आरसीबी और केकेआर के बीच में, जिसमें 12 Match आरसीबी ने विन किया है, जबकि केकेआर ने जो है 15 Match विन किया है। दोनों ही टीम से यहाँ पे मेरी फेवरेट टीम कौन सी रहने वाली है, तो डेफिनेटली जो है आरसीबी मेरी फेवरेट टीम कल वाले Match में रहने वाली है और आरसीबी की टीम जो है मुझे स्ट्रॉन्ग लग रही है। सो आप अपनी टीम जब भी बनाना मेरे हिसाब से तो यहाँ पर जो है आपको आरसीबी को फेवरेट जो है मान के चलना है और आरसीबी के जो है ज़्यादा प्लेयर्स पर आपको फोकस करना है, जैसे कि कैप्टन वाइस कैप्टन या फिर जो है आरसीबी के ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर्स जो है आपको अपनी टीम में लेने चाहिए। लास्ट सीजन में क्या हुआ था, लास्ट सीजन में अगर आप देखोगे तो आरसीबी ने जो है दोनों ही Match विन किया था और केकेआर को जो है हराया था। Match खेला गया था 21 अक्टूबर को अबू धाबी में, जिसमें केकेआर ने पहले बैटिंग करते हुए जो है सॉरी आरसीबी ने पहले यहाँ पे अगर देखोगे सॉरी आरसीबी ने बेट किया था केकेआर को, और ये जो है डाटा थोड़ा सा यहाँ पे मेरे को रॉन्ग लिख गया है, जस्ट अ सेकेंड। हाँ भाई, तो इसको फिक्स कर लिया है। यहाँ पर जो है केकेआर ने सिर्फ चौरासी रन का स्कोर किया था आठ विकेट के नुकसान पे, जिसको तेरह ओवर में जो है यहाँ पे आरसीबी ने विन कर लिया था और आठ विकेट से जो है ये Match विन कर गए थे। उसके पहले बारह अक्टूबर को Match हुआ था जो कि शारजाह के ग्राउंड पे हुआ था। आरसीबी ने यहाँ पे पहले बैटिंग करते हुए दो विकेट के नुकसान पे एक सौ चौरानवे रन का स्कोर किया और केकेआर की टीम जो है सिर्फ एक सौ बारह रन बना पाई। आरसीबी ने जो है ये Match बयासी रन से विन किया था। उसके पहले अगर आप देखोगे तो उसके पहले जो है उन्नीस अप्रैल को Match हुआ था, सॉरी उन्नीस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में मैचेस हुए थे, तीन Match. उसका जो है यहाँ पे आपको जो है डिटेल लिखा हुआ है, दो हज़ार अठारह का एक Match है और दो Match जो है दो हज़ार उन्नीस का है। तो ये जो है काफी पुराने मैचेस हैं, इसको जो है ड्रॉप करते हैं। लास्ट सीजन का जो है स्कोर कार्ड अब जरूर से पढ़ लीजिएगा। दोनों ही टीम की यहाँ पे रिसेंट परफॉर्मेंस मैंने लिखी हुई है। अगर हम बात करें आरसीबी की, तो आरसीबी ने इस सीजन जो है दो Match खेले हैं, दोनों में विन किया है और पॉइंट्स टेबल में जो है फर्स्ट पोजीशन पे है। जबकि केकेआर की बात करें तो उन्होंने दो मैचेस खेले हैं, एक Match जीती है और एक Match जो है हारी है कि मुंबई इंडियंस से हार गई थी और सनराइजर्स हैदराबाद से जो है विन कर गई थी। इन्होंने इनकी जो है पॉइंट्स टेबल में पोजीशन जो है सिक्स पोजीशन पे है। वीडियो का काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन रहता है प्लेयर्स बैटल, प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं जो कि काफी हेल्प करेगा आपकी। सबसे पहले यहाँ पे बात करें जो है आरसीबी के बैट्समैन वर्सेज एमआई के बॉलर्स। हरभजन सिंह ने एबीडी को जो है तीन बार आउट किया है, छिहत्तर बॉल डाली है, एक सौ तीन रन दिए हैं। साकिब उल हसन ने एबीडी को जो है तैंतालीस बॉल करी है और अड़सठ रन दिए हैं, कोई भी विकेट नहीं मिला है। आंद्रे रसेल ने एबीडी को जो है अड़तीस बॉल करी है, चौरानवे रन दिए हैं, कोई विकेट नहीं मिला है।
साकिब उल हसन ने विराट कोहली को एक बार आउट किया है, जबकि हरभजन सिंह ने विराट कोहली को दो बार आउट किया है। आंद्रे रसेल ने विराट कोहली को एक बार आउट किया है, जबकि प्रसिद्ध कृष्णा ने विराट कोहली को 25 बॉल करके बावन रन दिए हैं, कोई विकेट नहीं मिला है। पैट कमिंस ने विराट कोहली को 25 बॉल करके 25 रन दिए हैं, कोई विकेट नहीं लिया है। हरभजन सिंह ने ग्लेन मैक्सवेल को जो है एक बार आउट किया है, सत्ताईस बॉलों में जो है चौवन रन दिया है। आरसीबी के प्लेयर्स जो है काफी इंजॉय करते हैं जो है केकेआर के बॉलर्स को, इस चीज का आप जरूर से ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें यहाँ पर केकेआर के बैट्समैन वर्सेज आरसीबी के बॉलर्स, तो यहाँ पर यजवेंद्र चहल ने नीतीश राणा को दो बार आउट किया है, जबकि यजवेंद्र चहल ने आंद्रे रसेल को एक बार आउट किया है। यजवेंद्र चहल ने दिनेश कार्तिक को दो बार आउट किया है। मोहम्मद सिराज ने राहुल त्रिपाठी को दो बार आउट किया है। यजवेंद्र चहल ने राहुल त्रिपाठी को तीस बॉल करी है, छत्तीस रन दिए हैं, कोई विकेट नहीं मिला है। यहाँ पे हर्षल पटेल ने दिनेश कार्तिक को एक बार आउट किया है, जबकि युजवेंद्र चहल ने इयोन मॉर्गन को पच्चीस बॉल करी है, सिर्फ उन्नीस रन दिए हैं। डेनियल क्रिश्चियन ने दिनेश कार्तिक को एक बार आउट किया है, जबकि यजवेंद्र चहल ने साकिब उल हसन को जो है बीस बॉल करके उनतालीस रन दिए हैं। डेनियल क्रिश्चियन ने इयोन मॉर्गन को जो है एक बार आउट किया है। तो प्लेयर्स बैटल I hope जो है आपको काफी इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर इंटरेस्टिंग लगा हो, मजेदार लगा हो, तो भाई वीडियो को लाइक अभी कभी कर दो। गिववे का क्वेश्चन अभी जो है आपसे नीचे पूछेंगे, उसके पहले जो है प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। देखो यहाँ पे प्लेइंग इलेवन में मुझे जो है एक चेंजेस यहाँ पे दिख रहा है, तो वो क्या है, डेनियल सेम्स आ सकते हैं किसकी जगह पे, डेनियल क्रिश्चियन की जगह पे आरसीबी की तरफ से। बाकी अगर मैं बात करूं तो विनिंग टीम है और लगभग लगभग जो है सेम टीम के साथ में यहाँ पे जा सकती है। यहाँ पे अगर देखा जाए विराट कोहली के साथ में डी पेडिकल ओपन करेंगे, वन डाउन पे ग्लेन मैक्सवेल है, उसके बाद एबीडी है, फिर शहबाज अहमद है, वाशिंगटन सुंदर है, और यहाँ पे डेनियल क्रिश्चियन या डी सैम्स में से कोई एक खेलेगा। काइली जैमिनसन है, मोहम्मद सिराज है, हर्षल पटेल है, यजवेंद्र चहल है। आरसीबी की जो है ये प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। यहाँ पर जो है प्लेयर का रोल भी लिखा हुआ है, जैसे कि लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन को आप देखोगे तो यहाँ पर जो है D Padikkal left handed batsman, साथ ही साथ जो है शहबाज अहमद, वाशिंगटन सुंदर, ये जो है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और इनको जो है स्पिनर्स आउट कर सकते हैं, वो भी देखेंगे। स्पिनर अगर कौन कौन है ये आरसीबी की टीम में वो देख लेते हैं, तो वाशिंगटन सुंदर हो गए, शहबाज अहमद हो गए, उसके बाद जो है डेफिनेटली यहाँ पे यजवेंद्र चहल तो है ही हैं, ठीक है। तीन जो है मेन स्पिनर रहेंगे आरसीबी की तरफ से। कोलकाता नाइट राइडर की अगर हम बात करें तो शुभम गिल के साथ में नीतीश राणा ओपन करेंगे, वन डाउन पे राहुल त्रिपाठी हैं, उसके बाद योन मॉर्गन है, साकिब उल हसन है, दिनेश कार्तिक है, आंद्रे रसेल है, पैट कमिंस है, वरुण चक्रवर्ती है, उसके बाद प्रसिद्ध कृष्णा है। ये कोलकाता नाइट राइडर की प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। यहाँ पर जो है प्लेयर का मैंने रोल भी लिखा हुआ है जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। दोनों ही टीम के लास्ट मैच की जो है परफॉर्मेंस भी लिखी हुई है, तो उसको भी जो है यहाँ पे हम देख लेते हैं। सबसे पहले आरसीबी की परफॉर्मेंस की बात करें, विराट कोहली ने तैंतीस तैंतीस दोनों मैचों में जो है थर्टी थ्री का स्कोर किया है। वहीं अगर डी पेडिकल की बात करें, पहला मैच खेले नहीं थे, दूसरे मैच में ग्यारह रन पे आउट हो गए। शहबाज अहमद ने एक रन किया और चौदह रन किया। ग्लेन मैक्सवेल ने काफी अच्छी इनिंग्स खेली है, पहले मैच में उनतालीस, दूसरे में उनसठ। एबीडी ने जो है अड़तालीस रन किया, लास्ट मैच में एक रन पे आउट हुए। वाशिंगटन सुंदर ये जो है बॉलिंग भी कर लेते हैं, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। मेन जो है इनको आप बॉलर मान के चलना, दस रन और आठ रन, साथ ही साथ जो है इन प्लेयर्स के बारे में बात करना कोई जो है जरूरी नहीं है, इनकी जो है बॉलिंग देखते हैं। सबसे पहले आरसीबी की बॉलिंग की बात करें, मोहम्मद सिराज ने चार ओवर डाले थे पहले मैच में, कोई विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच में चार ओवर डाले, दो विकेट लेकर गए। मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, मोहम्मद सिराज जब विकेट लेते हैं ना तो गुच्छों में विकेट लेते हैं। दो विकेट लेंगे, तीन विकेट लेंगे, चार विकेट लेंगे या फिर विकेट ही नहीं लेंगे। बहुत ज़्यादा जो है इनकी पिटाई भी हो जाती है। काइल जैमिसन की बात करें, पहले मैच में एक विकेट लिया, दूसरे मैच में जो है सिर्फ तीन ओवर डाला लेकिन एक विकेट लेकर गए। यजवेंद्र चहल को सडनली जो है दोनों ही मैच में कोई विकेट नहीं मिला है और जो है इस मैच में बहुत कम लोग लेकर आएंगे, लेकिन भाई यजवेंद्र चहल के बारे में आपको बता दूं, इस जो है ग्राउंड पे आपको यजवेंद्र चहल को डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई करना चाहिए। शहबाज अहमद जो है पार्ट टाइम बॉलर आप जो है इनको समझ सकते हो। लास्ट मैच में जो है तीन विकेट लेकर गए थे और काफ़ी अच्छी जो है पिक बन के आए थे। 7.5 क्रेडिट में जो है अवेलेबल थे और हमने अपनी टीम में जो है इनको लिया था। अगर हम बात करें हर्षल पटेल की तो पहले मैच में पांच विकेट, दूसरे मैच में दो विकेट, बहुत ही कमाल कर रहे हैं और आपको बता दें ये बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। डेनियल क्रिश्चियन दोनों ही मैच में जो है फ्लॉप रहे, कुछ ज़्यादा बॉलिंग भी नहीं कराई गई, लेकिन इनकी जगह पर अगर डेनियल सैम्स आते हैं तो भाई डे सैम्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, डेफिनेटली आपकी टीम में होने चाहिए। अगर हम बात करें वाशिंगटन सुंदर की तो पहले मैच में एक ओवर किया, एक विकेट लेकर गए, दूसरे मैच में दो ओवर किया लेकिन कोई भी विकेट नहीं मिला। यहाँ पे अगर हम बात करें केकेआर की जो है बैटिंग ऑर्डर, बैटिंग इनका परफॉर्मेंस क्या रहा था तो शुभम गिल पहले मैच में पंद्रह रन किया, दूसरे मैच में तैंतीस रन और नीतीश राणा पहले मैच में अस्सी, दूसरे में सत्तावन, जबरदस्त फॉर्म में है। राहुल त्रिपाठी भी अच्छे फॉर्म में दिखे थे, पहले मैच में 53 किया और लास्ट मैच में पांच रन पे आउट हो गए। इयोन मॉर्गन का दोनों ही मैच में जो है बैड लक रहा और दो रन और सात रन किए। सेम किस्सा जो है आंद्रे रसेल के साथ में रहा, पांच रन और नौ रन। साकिब उल हसन तीन रन नौ रन और दिनेश कार्तिक बाईस रन और आठ रन। और अगर, अगर बात करूं इनके जो है बॉलिंग की तो पेट कमिंस ने पहले मैच में एक विकेट लिया, दूसरे मैच में चार विकेट लिया, लेकिन दूसरे मैच में जो है इन्होंने बहुत कम रन जो है खर्च किए थे, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। वरुण चक्रवर्ती पहले मैच में कोई विकेट नहीं मिला, दूसरे मैच में एक विकेट लेकर गए। हरभजन सिंह को जो है पहले मैच में एक ओवर मिला, दूसरे मैच में दो ओवर मिला, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ओवर काफ़ी कम मिले हैं। प्रसिद्ध कृष्णा ने पहले मैच में इंप्रेस किया, दो विकेट लेकर गए, दूसरे मैच में एक विकेट लेकर गए, जबकि आंद्रे रसेल ने पहले मैच में एक विकेट लिया और दूसरे मैच में जो है पांच विकेट लेकर गए और जो है इन्होंने पारी का जो है लास्ट ओवर भी डाला था। अगर हम बात करें साकिब उल हसन की, साकिब उल हसन ने पहले मैच में एक विकेट लिया था, दूसरे मैच में भी जो है एक विकेट लिया था। टॉप फैंटेसी पिक्स की अगर हम बात करें, देखो टॉप फैंटेसी पिक्स में Virat Kohli, Glenn Maxwell, Nitish Rana, Rahul Tripathi, Harshal Patel, Andre Russell और जो है शहबाज अहमद। साथ ही साथ इनकी परफॉर्मेंस भी मैंने लिखी हुई है। एक फैक्ट आपको बताता हूं, विराट कोहली जो है आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन करने वाले प्लेयर बन जाएंगे अगर जो है वो छप्पन रन कल मार देते हैं तो उनके कितने रन हो जाएंगे, छः हज़ार रन जो है पूरे हो जाएंगे। और जो है गाइज यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है आरसीबी का स्कोर डिटेल और केकेआर का स्कोर डिटेल, तो आप अगर पढ़ना चाहते हो उसको तो पढ़ सकते हो। अब यहाँ पे आपसे गिववे का क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो कि दो हज़ार रुपये के लिए रहेगा। आपको यूज करना है हैशटैग और हैशटैग में आरसीबी वर्सेज जो है यहाँ पे आपको लिखना है KOL, ठीक है। ये आप हैशटैग जरूर से यूज करिएगा और KOL versus जो है आरसीबी लिखिएगा। आपको ये बताना है कि पेसर्स कितने विकेट लेंगे, स्पिनर कितने विकेट लेंगे और मैन ऑफ the match जो है इस मैच में कौन सा प्लेयर होने वाला है वो जो है आपको नाम लिखना है। डेफिनेटली जो है काफ़ी अच्छा जो है क्वेश्चन है और इसका अगर आप जो भी आंसर देता है टॉप टेन विनर होंगे, सबको जो है दो दो सौ रुपीज़ पेटीएम कैश या फिर जो है फ़ोन पे मिल जाएगा। और वीडियो को लाइक करना जरूरी है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। वीडियो को जो लोग लाइक करेंगे भाई उनको जो है बहुत धन्यवाद है, वीडियो को लाइक करिएगा। टीम यहाँ पे क्रिएट करते हैं और कल जो है ग्रैंड लीग वाली वीडियो नहीं आएगी क्योंकि कल आईपीएल के दो मैचेस होने वाले हैं। सो इसी वीडियो में जो है आपको डिफरेंशियल चॉइस और जो है ग्रैंड लीग की पिक्स भी बता देते हैं। विकेट कीपर सेक्शन से शुरुआत करते हैं। डिफरेंशियल चॉइस दिनेश कार्तिक की रहेगी, हालांकि जो है मैं नहीं मानता अच्छे जो है प्लेयर हैं, लेकिन इनका ये होम ग्राउंड है और अगर बैटिंग इनको मिला तो डेफिनेटली अच्छा कर सकते हैं। ग्रैंड लीग की कम से कम एक दो टीम में इनको आप यूज कर लेना। यहाँ पे जो सबसे फेवरेट पिक रहने वाली है वो रहने वाली है एबीडी की। डेफिनेटली अगर जो है यहाँ पे आपको बता दें आरसीबी अगर सेकंड इनिंग में अगर बैटिंग करती है तो मेरी टीम में जो है दो से तीन टीम में जो है एबीडी जो है कैप्टन भी रहने वाले हैं। फिलहाल के लिए मैं एबीडी को लेकर चल रहा हूँ, विराट कोहली को अपनी टीम में लूंगा और यहाँ पे नीतीश राणा मेरी टीम में आएंगे। साथ ही साथ जो है यहाँ पर मैं अगर बात करूं तो देखो राहुल त्रिपाठी, क्रेडिट जो है मैनेज करना काफी जरूरी है, राहुल त्रिपाठी को मैं अपनी टीम में लूंगा। आप यहाँ पे जो है शुभम गिल और डी पेडिकल दोनों में से किसी एक प्लेयर को आप चाहो तो अपनी टीम में ले सकते हो। इयोन मॉर्गन का भी जो है क्रेडिट कम हो गया है तो वहां भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए आंद्रे रसेल को लिया है, साकिब उल हसन को लिया है, ग्लेन मैक्सवेल को लिया है और यहाँ पर जो है वाशिंगटन सुंदर को लेके जा रहा हूँ। आप यहाँ पे चाहो तो जो है शहबाज अहमद को लेके जा सकते हो, ये काफी अच्छी पिक रहने वाली है। वाशिंगटन सुंदर को ड्रॉप करते हैं, शहबाज अहमद को लेके जाते हैं। वाशिंगटन सुंदर मैं ग्रैंड लीग में जो है ट्राई करने वाला हूं, डेफिनेटली आपको भी जो है वाशिंगटन सुंदर को जरूर से ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना है। अगर हम बात करें यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में तो देखो यहाँ पर मेरी जो फेवरेट पिक रहने वाली है पैट कमिंस की और यजवेंद्र चहल की रहने वाली है। 8.5 क्रेडिट आपके पास अवेलेबल है और जिस भी प्लेयर को आप लेना चाहो ले सकते हो। हर्षल पटेल को काफी लोग लेकर आ रहे हैं, पहले मैच में पांच विकेट, दूसरे मैच में दो विकेट, बहुत बढ़िया चॉइस रहने वाली है, काफी अच्छा जो है कर भी रहे हैं। प्रसिद्ध कृष्णा ने भी जो है काफी इंप्रेस किया है और अपने आप को प्रसिद्ध कर दिया है, तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे मोहम्मद सिराज एक डिफरेंशियल चॉइस, वरुण चक्रवर्ती एक जो है अच्छी चॉइस इनको बोलूंगा, अच्छी चॉइस हो सकती है आप अगर स्मॉल लीग में भी लेके जाते हो तो। हरभजन सिंह इनको बॉलिंग कम मिल रहा है, लेकिन बॉलिंग मिले तो शायद से कुछ अच्छा कर सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूं कोई भी प्लेयर के यहाँ पे खेलने के चांसेस कम लग रहे हैं, मैंने अपनी टीम में यहाँ पर जो है हर्षल पटेल को ले लिया है। टीम का जो है फाइनल प्रीव्यू देखते हैं। तो टीम के फाइनल प्रीव्यू की बात करें, एबीडी को लिया है, विराट कोहली है मेरी टीम में, नीतीश राणा है, राहुल त्रिपाठी है, साकिब उल हसन है, ग्लेन मैक्सवेल, आंद्रे रसेल और यहाँ पे शहबाज अहमद के साथ में यजवेंद्र चहल, पैट कमिंस और यहाँ पे हर्षल पटेल है मेरी टीम में। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर देख ले स्मॉल लीग में तो डेफिनेटली जो है विराट कोहली मेरे कैप्टन रहने वाले हैं और ग्लेन मैक्सवेल को जो है वाइस कैप्टन या फिर आंद्रे रसेल को वाइस कैप्टन।
ये जो है आपके ऊपर चॉइस रहेगी वाइस कैप्टन के लिए। मैं यहाँ पर तो भाई एंड्रे रसेल के साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है मोस्टली थ्री फोर मेंबर में जाने वाला हूँ। फिलहाल के लिए मैं कर भी देता हूँ, ठीक है। तो मैंने जो है अभी रिस्क लिया हुआ है, देखेंगे जब जो है कि कैसी टीम रहने वाली है उस हिसाब से जो है यहाँ पे हम करेंगे। अगर देखो सेकंड इनिंग में जो है आरसीबी की बैटिंग आती है तो डेफिनेटली मैं जो हूँ चीकू को यहाँ पर जो है कैप्टन करूंगा और आंद्रे रसेल को जो है वाइस कैप्टन करूंगा, ठीक है। ये मेरी जो है प्रेफरेंस रहेगी। टीम के अगर बात करें यहाँ पे आपको जो है डिफरेंशियल किसके किसके साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन जाना चाहिए। पैट कमिंस को यार कैप्टन वाइस कैप्टन करना ग्रैंड लीग में, साथ ही साथ ग्लेन मैक्सवेल को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, नीतीश राणा को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है और यजुवेंद्र चहल को, साथ ही साथ एबीडी को। ये पांच ऐसे प्लेयर रहेंगे जो कि आपके ग्रैंड लीग के जो है टॉप पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग की जो है आपकी मोस्टली टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन होने चाहिए। I hope जो है बीएलआर वर्सेस जो है केओएल का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन वाला लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को लाइक करिए। और अब बात कर लेते हैं अपनी सबसे अच्छी application के बारे में। तो भाई सबसे अच्छी application इसलिए बोला, इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट application है। यहाँ पर बोनस का काफ़ी अच्छा खासा यूज होता है। अगर आप देखोगे ग्रैंड लीग में तो 20% बोनस, साथ ही साथ 15% बोनस, 15% बोनस और इवन 25% बोनस भी यूज होता है। आपको जो है यहाँ पे डिस्काउंट वगैरह भी जो है मिलता रहेगा। गोल्डन टिकट आई हुई है, गोल्डन टिकट आप ले लीजिएगा और बोनस के काफ़ी अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं, उसको भी जो है आप यहाँ पे ले सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है माई टीम इलेवन application का लिंक है, उसी लिंक से आप डाउनलोड करिएगा। Royalbro ReferCode है, ReferCode आपको जरूर से डाल देना है। और हाँ गाइज, यहाँ पर जो है ग्रैंड लीग अगर आप खेलते हो तो आप लीडर बोर्ड में भी जो है पार्टिसिपेट करोगे। ये वीडियो को जो है लाइक करिएगा, चैनल पे नए आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना। गिवे का क्वेश्चन फिर से पूछ लेते हैं, RCB versus KOL hashtag use करना है। स्पिनर कितने विकेट लेंगे, पेसर कितने विकेट लेंगे, मैन ऑफ the match कौन सा प्लेयर होगा आपको बताना है। दो सौ रुपये जो है पेटीएम कैश आपको मिल जाएगा या फिर गूगल पे आप हमसे ले सकते हो। वीडियो कैसा लगा यार कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूं आपको अगली।